हेलो दोस्तों, स्वागत है Boxer Education यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में रेलवे के सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करने वाले हैं, जो रुक्मणी पब्लिकेशन का बुक है। दोस्तों, आज हम पौधों का विभिन्न भाग तथा पौधों का वर्गीकरण से संबंधित प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य कर दें। चलिए शुरू करते हैं प्रथम प्रश्न से। प्रथम प्रश्न, डायस प्रकंद का एक उदाहरण है। तो प्रकंद का उदाहरण कौन है दोस्तों? प्रकंद का जो भूमि के अंदर क्षैतिज के रूप में होता है उसे प्रकंद कहते हैं। प्रकंद का उदाहरण है अदरक। अगला प्रश्न, पादप विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है? तो पादप विज्ञान में पौधों का अध्ययन करते हैं। अगला प्रश्न, पादप वर्गीकरण का पदानुक्रम निम्न में से कौन सा है? तो कौन है दोस्तों? प्रभाग, वर्ग, गण, कुल, वंश, प्रजाति, ये पादप वर्गीकरण का भाग है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, वे आवृतबीजी पौधे जिनमें बीजों में दो बीजपत्र होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो दो बीजपत्र वाले को क्या कहते हैं? द्विबीजपत्री पौधे कहते हैं। अगला प्रश्न, टेरिडोफाइटा समूह के पौधों में डायस नहीं होते हैं, तो इसमें पुष्प नहीं होते हैं। अगला प्रश्न, डायस पौधों में कोशिका वृद्धि और कोशिका विभेदीकरण को बढ़ावा देता है, तो कौन देता है? ऑक्सीन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सहजीवी संबंध को दर्शाता है? तो सहजीवी संबंध को लाइकेन दर्शाता है। अगला प्रश्न, ब्रायोफाइटा निम्नलिखित में से किस वनस्पति से संबंधित है? तो यह किससे संबंधित है? मार्केंसिया से संबंधित है। अगला प्रश्न, बरगद के पेड़ का वनस्पतिक नाम क्या है? तो वनस्पतिक नाम क्या है दोस्तों? फाइकस बेगलेसिस नाम है बरगद का, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, फूल में गर्भकेसर डायस है, तो क्या है दोस्तों? मादा प्रजनन अंग है। क्या है? मादा प्रजनन अंग। अगला प्रश्न, फूलों के अंडाशय के अंदर छोटे मनके जैसी संरचना को क्या कहा जाता है? तो छोटे जैसी मनके संरचना को क्या कहते हैं दोस्तों? बीजाणु कहते हैं। अगला प्रश्न, छुई मुई पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका वैज्ञानिक नाम मिमोसा पुंडिका है, ऑप्शन डी। पौधे को 5 समूहों में बांटा जाता है, तो इनमें से कौन एक नहीं है? तो कौन नहीं है? पोट्रोकॉर्डेटा, जो यह नहीं है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी वनस्पतियों में प्रच्छन्न प्रजनन अंग होते हैं? तो प्रच्छन्न प्रजनन अंग कौन है दोस्तों? जल तिप्तिया है। क्या है दोस्तों? जल तिप्तिया। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस समूह के पौधों के बीज आवरण रहित होते हैं? तो बीज आवरण रहित कौन है? अनावृत बीजी है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, डायस एक पौधा है जो जंगल में उगता है और इसकी पत्तियों पर नुकीले रोम होते हैं जो गलती से छू जाने पर दर्द का कारण बनते हैं। तो यह है बिच्छू बूटी है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, सामान्य गेहूं का वनस्पतिक नाम क्या है? तो इसका वनस्पतिक नाम क्या है? ट्रिटिकम रेस्टिवर्मम है। क्या है दोस्तों? ट्रिटिकम रेस्टिवर्मम है गेहूं का सामान्य नाम। अगला प्रश्न, निम्न में से क्या जमीन के नीचे नहीं उगता है? तो जमीन के नीचे टमाटर नहीं उगते हैं। अगला प्रश्न, भारतीय उपमहाद्वीप में पाए जाने वाले किस पौधे का वनस्पतिक नाम ब्यूटिया मोनोस्पर्मा है? तो किसका नाम है दोस्तों? पलाश का है। क्या नाम है? पलाश का ब्यूटनिया मोनोस्पर्मा नाम है, वनस्पतिक नाम। अगला प्रश्न, इफेड्रा पौधे को किसके अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है? तो किसके अंतर्गत? अनावृत बीजी के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है। अगला प्रश्न, डायस मांसाहारी पौधा नहीं है। तो कौन मांसाहारी पौधा नहीं है? टाइगर लिली मांसाहारी पौधा नहीं है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पादप समूह में फल के अंदर बीज मौजूद है? तो फल के अंदर बीज कौन मौजूद है? आवृत बीजी है। अगला प्रश्न, फल आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आम का वैज्ञानिक नाम मैगीफेरा इंडिका है, ऑप्शन सी।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पौधे को जड़, तना और पत्तियों में विभेदित नहीं किया जा सकता है? तो कौन है? Spirogyra, option C. अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा थैलोफाइटा नहीं है? तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर दीजिए, कौन है दोस्तों जो थैलोफाइटा नहीं है? प्यूनेरिया थैलोफाइटा नहीं है। अगला प्रश्न, किसी पौधे का कौन सा भाग पौधों की जड़ों से पौधों के शेष भागों में जल का परिवहन करता है? तो कौन है? जल का परिवहन जाइलम ऊतक के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से आलू के पौधे का खाद्य भाग कौन सा है? तो हम आलू का कौन सा भाग खाते हैं दोस्तों? तना को खाते हैं। अगला प्रश्न, समुद्री शैवाल का अभिलाक्षणिक रंग लवणों में मौजूद वर्णों पर निर्भर करता है। इनमें से कौन सा वर्णक शैवाल के हरे रंग का कारण है? तो हरे रंग का कारण क्या है दोस्तों? क्लोरोफिल है। अगला प्रश्न, जिन पौधों में संवहन तंत्र नहीं होता है उन्हें डायस के तौर पर जाना जाता है, तो उन्हें किस तौर पर जानते हैं? ब्रायोफाइटा के तौर पर जानते हैं। अगला प्रश्न, छुई मुई का पौधा किस कुल का सदस्य है? तो छुई मुई का पौधा किस कुल का सदस्य है दोस्तों? मिमोसैसी कुल का सदस्य है। अगला प्रश्न, ट्रिटिकम एस्टिवम इनमें से किसका वैज्ञानिक नाम है? तो किसका वैज्ञानिक नाम है दोस्तों? गेहूं का वैज्ञानिक नाम है। अगला प्रश्न, पर्णवृत्त डायस का एक अंग है। तो पर्णवृत्त किसका अंग है दोस्तों? यह पेड़ का अंग है। अगला प्रश्न, हरी मटर का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो हरी मटर का वैज्ञानिक नाम क्या है दोस्तों? ट्रिटिकम एस्टिवम इसका वैज्ञानिक नाम है। अगला प्रश्न, किस पादप हार्मोन की सदनता, सॉरी दोस्तों, किस पादप हार्मोन की साधारणता पौधे के शीर्ष पर सबसे अधिक होती है और जड़ों के नजदीक पहुंचने पर घटती जाती है? तो कौन है दोस्तों? यह है ऑक्सीन है। क्या है दोस्तों? ऑक्सीन है। दोस्तों हमने अगला प्रश्न का आंसर गलत दे दिया है। हरी मटर का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो हरी मटर का वैज्ञानिक नाम पाइसम सवाइटवाम है। क्या नाम है दोस्तों? पाइसम सटाइवाम है। अगला प्रश्न, कैक्टस जैसे मरुस्थलीय पौधे का कौन सा भाग प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया करता है? तो कौन है भाग? तना है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किन्हें पादप जगत के उभयचरों के रूप में जाना जाता है? तो पादप जगत उभयचर के रूप में ब्रायोफाइटा को जानते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से किसे अल्फाफ के रूप में संबोधित किया जाता है? तो किसे संबोधित करते हैं? सटीवा को संबोधित करते हैं। अगला प्रश्न, अंकुरण के समय बीज का कौन सा भाग जड़ का निर्माण करता है? तो जड़ का निर्माण मूलांकुर करता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पौधों में होने वाला कवक रोग नहीं है? तो कवक रोग कौन है दोस्तों? साइट्रस कैकर कवक रोग नहीं है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस वनस्पति में पादपकाय को जड़ों और पत्तियों में विभेदित नहीं किया जाता है? कारा। अगला प्रश्न, पौधों में फ्लोएम का क्या अर्थ है? तो फ्लोएम का क्या अर्थ है दोस्तों? यह शर्करा को पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, पौधों के समूह में विभाजित किया जाता है तो निम्न विकल्पों में से कौन सा इनमें से एक नहीं है? तो कौन नहीं है? ऑर्थोपोडा। ऑर्थोपोडा पादप समूह के रूप में विभाजित किया जाता है और इन विकल्पों में से नहीं है। सॉरी दोस्तों, ऑर्थोपोडा जंतु जड़ से संबंधित है, जबकि बाकी सब ये तीन पादप के समूह से संबंधित है। अगला प्रश्न, पादप कोशिकाओं की भित्ति डैश से बनी होती है, तो इनकी भित्ति सेलुलोज से बनी होती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु फलीदार पादपों की मूल पविकाओं के निर्माण से संबंधित है? तो कौन है दोस्तों? राइजोबियम है। अगला प्रश्न, पौधे को इनमें से कौन से पोषक तत्व मिट्टी से प्राप्त करते हैं? तो कौन है? नाइट्रोजन। पौधे को नाइट्रोजन पोषक तत्व मिट्टी से प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पादप समूह में बीज एक अंडाशय के अंदर विकसित होते हैं जो बाद में पककर फल बन जाता है? तो कौन है? आवृत बीजी है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, सामान्यतः किस पेड़ की टहनी का प्रयोग दांत साफ करने के लिए किया जाता है? तो दांत साफ करने के लिए नीम के टहनी का प्रयोग किया जाता है।
अगला प्रश्न, कैरोलस लिनियस को किसका जनक माना जाता है? तो कैरोलस लिनियस को वर्गीकरण विज्ञान का जनक माना जाता है। अगला प्रश्न, पौधे के किस भाग से चाय प्राप्त होती है? तो चाय पत्ते से प्राप्त होती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक बीज रहित फल है? तो बीज रहित फल केला है, केले में बीज नहीं होते हैं। अगला प्रश्न, प्याज एक डैश है, तो प्याज क्या है? कंद है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक मांसाहारी पौधा है? तो मांसाहारी पौधा कौन है? घटपर्णी पौधा, ये सभी मांसाहारी पौधे हैं। अगला प्रश्न, प्याज और लहसुन डैश के उदाहरण है, तो प्याज और लहसुन किसके उदाहरण है? यह कंद के उदाहरण है। अगला प्रश्न, डैश खंडित का तना है जो भूमि के अंदर क्षैतिज दिशा में बढ़ते हैं। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का ऑप्शन क्या होगा? राइजोम है। अगला प्रश्न, तंबाकू में मौजूद हानिकारक रसायन कौन सा है? तो तंबाकू में मौजूद हानिकारक रसायन निकोटीन है दोस्तों। क्या है दोस्तों? निकोटीन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा अपने जीवन काल में एक बार ही फूल और फल देता है? तो कौन है? केला है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन अघुलनशील आहारीय रेशा का एक उदाहरण है? तो कौन है? सेलुलोज। दोस्तों मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। अगला प्रश्न, केले के वंश का विस्तार डैश के द्वारा होता है। तो केले का विस्तार शक्कर के द्वारा होता है। अगला प्रश्न, हाइड्रोपोनिक्स क्या है? तो हाइड्रोपोनिक्स मिट्टी के बिना केवल पानी में पौधे उगाना हाइड्रोपोनिक्स है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, पौधों में अंडाशय के भीतर अंडाणुओं की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? तो अंडाणुओं की व्यवस्था को अपरांश कहा जाता है। अगला प्रश्न, फूलों का मादा प्रजनन अंग निम्नलिखित में से कौन है? इस प्रश्न का आंसर बताइए दोस्तों, कौन है? जयांग है। क्या है दोस्तों? जयांग है। अगला प्रश्न, निम्न में से प्रतान का उदाहरण क्या है? तो प्रतान का उदाहरण मटर के पौधे हैं।
अगला प्रश्न, आमतौर पर द्विबीजपत्री पौधे की पत्तियों में किस प्रकार की शिरा रचना पाई जाती है? तो किसमें पाई जाती है? जाल वाली शिरा रचना पाई जाती है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पौधे के तने के माध्यम से प्रजनन करता है? तो तने के माध्यम से गुलाब प्रजनन करता है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन से पौधे अलैंगिक रूप से जन्म नहीं लेते हैं? तो बताइए दोस्तों कौन है अलैंगिक रूप से जन्म नहीं लेते हैं? अदरक। अगला प्रश्न, डायस बीजपत्री पौधा है, तो बीजपत्री पौधा कौन है दोस्तों बताइएगा? शकरकंद का बेल है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किन पौधों में गुप्त प्रजनन अंग पाए जाते हैं? तो गुप्त प्रजनन अंग मर्सिलिया में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, किसी पौधे के वनस्पतिक भाग डैश होते हैं, तो क्या होता है दोस्तों बताइएगा? तो इसके वनस्पतिक भाग जड़, तने और पत्तियां होती है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, डायस पौधे के सभी भागों में भोजन पहुंचाता है, तो भोजन फ्लोएम में पहुंचाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा थैलोफाइटा समूह से संबंधित नहीं है? तो कौन है दोस्तों जो थैलोफाइटा समूह से संबंधित नहीं है? मार्सिलिया। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा पौधा टेरिडोफाइटा की श्रेणी का है? तो टेरिडोफाइटा श्रेणी का कौन है? मार्सिलिया है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पौधे को ब्रायोफाइटा के वर्ग में शामिल किया गया है? तो किसे शामिल किया गया है? रिक्सिया को। अगला प्रश्न, गुलदाउदी में किस प्रकार का वनस्पति प्रसार देखा जाता है? तो इसका ऑप्शन क्या हुआ दोस्तों? चूसक, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, पौधे भविष्य के लिए खाद्य को बीज के डायस रूप में संग्रहित करते हैं, तो कौन है बताइएगा ऑप्शन? Cotyledon, option C. अगला प्रश्न, एक वृक्ष का बाहरी संरक्षक परत है, तो कौन है संरक्षक परत दोस्तों बताइएगा? वल्कल है। क्या है दोस्तों? वल्कल है। अगला प्रश्न, पौधों में पानी का अवशोषण मूल रोम द्वारा एक प्रक्रिया से होता है, वह कहलाती है, वो क्या कहलाती है? तो वह परासरण कहलाती है। अगला प्रश्न, हम आलू के पौधे का कौन सा भाग खाते हैं? तो कौन भाग खाते हैं? तना को खाते हैं। अगला प्रश्न, पौधे में जल के वहन से संबंधित है, तो जल के वहन से कौन संबंधित है? जाइलम है।
अगला प्रश्न, पादप की वृद्धि रिकॉर्ड करने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो किस यंत्र का उपयोग करते हैं? क्लोरोमीटर का उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कीटभक्षी पादप है? तो कीटभक्षी पादप कौन है? नेपेथीज है। क्या है दोस्तों? नेपेथीज है। फूल वाले पौधे निम्न समूह के हैं। तो फूल वाले पौधे क्या है दोस्तों? आवृतबीजी हैं। अगला प्रश्न, एक पौधा जो शकरा बनाता है वह उसके साथ क्या करता है? तो बताइए दोस्तों क्या करता है? उसको स्टार्च में बदल देता है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, खारी मिट्टी में उगने वाले पौधे क्या हैं? तो खारी मिट्टी में उगने वाले पौधे हेलोफाइट्स हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से नरम लकड़ी कौन सी है? तो नरम लकड़ी कौन है? देवदार है। अगला प्रश्न, लकड़ी में एक वर्ष के विकसित के बाद निर्मित लकड़ी की परत को इनमें से क्या कहा जाता है? तो क्या कहते हैं बताइएगा? वार्षिक रिंग कहते हैं। अगला प्रश्न, मैग्नोलियोफाइटा पुष्पीय पादप होते हैं जिन्हें डायस भी कहा जाता है, तो उन्हें एंजियोस्पर्म कहते हैं। अगला प्रश्न, डायस के अलावा निम्न सभी पादप में जकड़ा जुड़े होते हैं। तो बताइए दोस्तों क्या है? चुकंदर के अलावा इन सभी पादपों में झखड़ा जड़ें होती है। तो झखड़ा जड़ें चुकंदर में नहीं होती है, बाकी सभी में होती है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा पुष्प का मादा जनन अंग नहीं है? तो पुष्प का मादा जनन अंग कौन है बताइए दोस्तों? तो स्त्री केसर पुष्प का मादा जनन अंग है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा पुष्प की नर जनन अंग का घटक नहीं है? तो नर जनन अंग का घटक कौन नहीं है? वर्तिका। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से पौधे एकलिंगी पुष्प उत्पन्न करते हैं? तो एकलिंगी पुष्प तरबूज और पपीता उत्पन्न करते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा द्विलिंगी पुष्प है? तो द्विलिंगी पुष्प कौन है? गुड़हल और सरसों द्विलिंगी पुष्प है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा उपयुक्त परिस्थितियों में नवोद्भिद के रूप में विकसित होता है? तो कौन है दोस्तों? भ्रूण है। अगला प्रश्न, एक पुष्प के प्रजनन अंग डैश होते हैं। तो प्रजनन अंग कौन है दोस्तों? पुंकेसर और स्त्री केसर है। अगला प्रश्न, पादपों में प्रांकुर कहाँ पाया जाता है? तो पादप में प्रांकुर दोस्तों बीज में पाया जाता है। अगला प्रश्न, निषेचन के बाद पुष्प के इन अंग पुंकेसर, वर्तिका, वर्तिका दल और बाह्य दल का क्या होता है? तो क्या होता है? बाह्य दल के अलावा वे झड़ जाते हैं और जो कुछ पौधों में अस्थायी हो सकता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, पुष्पी पादपों में प्रजनन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो बताइए दोस्तों, पुष्पी पादपों की प्रजनन में कौन सा कथन गलत है? तो यह है बीजाणुओं के माध्यम से प्रजनन हो सकता है, ऑप्शन बी जो गलत है। दोस्तों मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद दोस्तों।